नमस्कार दोस्तों, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal की जमानत और ईडी कस्टडी से रिहाई से जुड़ी याचिका को लेकर हाई कोर्ट से बड़ी खबर सामने आ गई है। बता दें, गिरफ्तारी और रिमांड के खिलाफ अरविंद Kejriwal की याचिका पर आज दिल्ली हाई कोर्ट में बड़ी सुनवाई हुई है, जिसमें Kejriwal की तरफ से पेश वकील ने कहा कि Kejriwal को आज ही रिहा कर दिया जाए। अरविंद Kejriwal की तरफ से पेश वकील abhishek_manu singhvi ने कहा कि आदर्श आचार संहिता के दौरान एक सप्ताह पहले एक मौजूदा मुख्यमंत्री को गिरफ्तार किया गया। यदि आप समान खेल के मैदान को बाधित करने के लिए कुछ करते हैं तो आप लोकतंत्र के दिल पर चोट कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि सवाल गिरफ्तारी के समय का है। उन्होंने मांग की कि मेरी प्रार्थना है कि मेरे मुवक्किल अरविंद Kejriwal को अभी रिहा किया जाए, क्योंकि Kejriwal की गिरफ्तारी की बुनियाद ही गलत है। अरविंद Kejriwal की जमानत को लेकर उनके तरफ से पेश वकील ने और क्या-क्या ठोस दलीलें दी हैं, जिसके बाद कोर्ट ने Kejriwal की जमानत पर फैसला सुरक्षित रख लिया। उसको बताने से पहले आपको बता दें कि सुनवाई के बीच अरविंद Kejriwal को लेकर एक और बड़ी खबर सामने आ गई। बता दें, बताया जा रहा है कि अरविंद Kejriwal की तबीयत बिगड़ गई है। आपके सूत्रों के मुताबिक बताया जा रहा है कि ed के कस्टडी में अरविंद Kejriwal की तबीयत बिगड़ी है। उनका शुगर लेवल लगातार ऊपर नीचे हो रहा है। सीएम Kejriwal का शुगर लेवल 46 तक गिर गया है। डॉक्टरों का कहना है कि शुगर लेवल का इतना नीचे जाना बहुत खतरनाक है। वहीं सुनवाई से पहले अरविंद Kejriwal की पत्नी सुनीता Kejriwal ने दावा किया कि arvindkejriwal अब कोर्ट में बताएंगे कि शराब घोटाले का पैसा कहां गया, सबूत भी देंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अरविंद Kejriwal की पत्नी ने बड़ा दावा किया। क्या सबूत arvindkejriwal देने वाले हैं? उनकी पत्नी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए क्या दावा किया, आपको उनका वीडियो आगे दिखाएंगे। लेकिन इससे पहले आपको बता दें कि अरविंद Kejriwal की जमानत याचिका को लेकर आज कोर्ट में जो दलीलें दी गई, उसके बाद कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया, जिसमें अरविंद Kejriwal की तरफ से दलील देते हुए कहा गया कि आज ही रिहा कर दीजिए। बता दें, शुरू में दलीलों को सुनने के बाद हाई कोर्ट ने कुछ देर के लिए सुनवाई टाल दी थी, लेकिन कुछ देर बाद फिर से हाई कोर्ट ने इस पर दोबारा सुनवाई शुरू की। इससे पहले Kejriwal की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता abhishek_manu singhvi तो ed की ओर से एसजी एसबी राजू अदालत में पेश हुए। दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा कि वो मेन याचिका पर ed को नोटिस जारी करेगी, पर Kejriwal अगर कोई अंतरिम राहत मांग कर रहे हैं तो उस पर विचार कर सकती है। ed की ओर से एसबी राजू ने कहा कि याचिका के विरोध किया और कहा कि हम इस पर अपना जवाब देना चाहते हैं, जिसके लिए कुछ समय चाहिए। तो वहीं दूसरी तरफ अरविंद Kejriwal की ओर से पेश हुए वकील abhishek_manu singhvi ने अपने दलील में कहा कि जवाब देने की कोई जरूरत नहीं है। राजू ने कहा कि ऐसा कहा जा सकता है कि जवाब दाखिल करने की जरूरत नहीं है। कोर्ट ने कहा कि मैं आपको अंतरिम के लिए बहुत कम समय दे सकता हूं, मैं जवाब चाहता हूं, मैं मुख्य याचिका पर नोटिस जारी करूंगा।
उन्हें जवाब देने दें। इस पर अरविंद Kejriwal के वकील ने कहा कि उन्होंने रिमांड को चुनौती दी है, जो गुरुवार को ही खत्म हो रही है। abhishek_manu singhvi ने कहा कि ed जानबूझकर समय खराब कर रही है, ये ed का हथकंडा है। मामले में देरी करने के लिए कभी याचिका पढ़ने के लिए समय मांगते हैं तो कभी दस्तावेजों के लिए आग्रह कर सुनवाई टलवाते हैं। जब दोबारा सुनवाई शुरू हुई तो उसके बाद Kejriwal की तरफ से कहा गया कि ed मेरा अपराध स्थापित करने में विफल रही, मेरे मानवाधिकार का उल्लंघन किया गया। Kejriwal की तरफ से पेश वकील सिंघवी ने लोकसभा चुनाव का भी मुद्दा उठाया। सिंघवी ने कहा कि आदर्श आचार संहिता के दौरान एक सप्ताह पहले एक मौजूदा मुख्यमंत्री को गिरफ्तार किया गया। यदि आप समान खेल के मैदान को बाधित करने के लिए कुछ करते हैं तो आप लोकतंत्र के दिल पर चोट करते हैं। सिंघवी ने कहा कि सवाल गिरफ्तारी के समय का है। उन्होंने कहा कि मेरी प्रार्थना है कि मेरे मुवक्किल यानी arvindkejriwal को अभी रिहा किया जाए, क्योंकि Kejriwal की गिरफ्तारी की बुनियाद ही गलत है। वरिष्ठ अधिवक्ता ने कहा कि यह मेरी अंतरिम प्रार्थना है। वहीं Kejriwal की याचिका पर सुनवाई करने वाली न्यायमूर्ति स्वर्ण कांता शर्मा की पीठ ने कहा कि वह मुख्य मामले में बाद में सुनवाई करेंगी। इसके लिए ed को नोटिस जारी किया जाएगा। हालांकि अंतिम राहत वाली याचिका पर आज ही सुनवाई होगी। वहीं Kejriwal के वकील abhishek_manu singhvi ने कहा कि ed बार-बार कहती है कि आरोपी पूछताछ में सहयोग नहीं कर रहा है, क्योंकि ed जो बुलवाना चाहती है वह Kejriwal बोल नहीं रहे हैं, बल्कि वह सच बोल रहे हैं। इसे ही ed जांच में सहयोग न करने की दलीलें दे रही है, जबकि Kejriwal वही बोल रहे हैं जो सच है। सिंघवी ने कहा कि मेरे खिलाफ कुछ नहीं था, 3-4 बयानों के बाद एबीसी को गिरफ्तार कर लिया जाता है, उसे जेल में रखा जाता है, उस पर दबाव डाला जाता है, उसे जमानत याचिका दाखिल करने को कहा जाता है। एसजी कोर्ट से कहते हैं कि जमानत का विरोध नहीं है, उसे जमानत मिल जाती और फिर वह मेरे खिलाफ बयान देते और उसे माफी मिल जाती। सिंघवी ने कहा कि शराब घोटाले में सभी नेताओं के खिलाफ यही हुआ है, यह चिंता वाली बात है। वहीं सिंघवी की दलील पूरी होने के बाद कोर्ट ने एएससी राजू को अपना पक्ष रखने को कहा। एएससी राजू ने कोर्ट से कहा कि वह अपना जवाब दाखिल करने के लिए समय चाहते हैं। उन्होंने Kejriwal की ओर से दायर अंतरिम राहत की अर्जी पर भी जवाब देने के लिए समय की मांग की। Kejriwal की ओर से पक्ष रखते हुए abhishek_manu singhvi ने कहा कि हिरासत में लेकर पूछताछ कस्टोडियन इंट्रोगेशन तब की जाती है जब कोई सहयोग न कर रहा हो। ed अगर आप फरवरी 2024 में चुनाव से 2 महीने पहले मेरी भूमिका की जांच करना चाहते हैं तो मुझे गिरफ्तार करने की कोई जरूरत नहीं है। आप ये भी नहीं जानते कि मेरी क्या भूमिका थी, आपको सिर्फ शक है। चुनाव से ठीक पहले आप मुझे गिरफ्तार कर लेते हैं, यानी arvindkejriwal को गिरफ्तार कर लेते हैं। ऐसा क्या है जो आप मेरी गिरफ्तारी यानी arvindkejriwal की गिरफ्तारी के बिना नहीं कर सकते थे और आपने उन्हें गिरफ़्तार कर लिया। बहरहाल, ईडी और Kejriwal की ओर से पेश वकीलों की तमाम दलीलों को सुनने के बाद दिल्ली हाई कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रखा है। अब Kejriwal की जमानत वाली याचिका पर दिल्ली हाई कोर्ट आज साढ़े चार बजे के बीच फैसला सुना सकता है। अब थोड़ी देर बाद कोर्ट अपना क्या फैसला सुनाता है, क्या Kejriwal को कोर्ट से राहत मिलती है या फिर क्या ईडी कस्टडी में ही Kejriwal रहेंगे, यह थोड़ी देर बाद साफ़ हो जाएगा। बहरहाल, इन सब के बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal की पत्नी सुनीता Kejriwal ने एक बार फिर वीडियो बयान जारी किया। बयान जारी करते हुए बताया कि Kejriwal कोर्ट में बताएँगे कि शराब घोटाले का पैसा कहां गया और सबूत भी देंगे। वीडियो बयान में अरविंद Kejriwal की पत्नी ने कहा कि दिल्ली के लोगों के लिए Kejriwal चिंतित हैं, वह सच्चे देशभक्त हैं। मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal दिल्ली शराब नीति मामले में ईडी की कार्रवाई के बाद जेल में हैं। सुनीता Kejriwal का कहना है कि कल यानी 28 मार्च को Kejriwal कोर्ट के सामने बड़ा खुलासा करेंगे। पहले आप सुनीता Kejriwal का बयान सुनिए, जिसमें उन्होंने दावा किया है कि शराब घोटाले का पैसा कहाँ है, Kejriwal कोर्ट में बताएँगे भी और सबूत भी देंगे।
कल शाम मैं जेल में अरविंद जी से मिलने गई। उन्हें डायबिटीज़ है, शुगर लेवल ठीक नहीं चल रहे, लेकिन निश्चय दृढ़ है। दो दिन पहले उन्होंने दिल्ली की जल मंत्री आतिशी जी को संदेश भेजा था कि लोगों की पानी और सीवर की समस्याओं का समाधान किया जाए। बताइए क्या गलत किया? लोगों की समस्याओं का समाधान तो होना ही चाहिए। इस बात पर भी केंद्र सरकार ने आपके सीएम पर केस कर दिया। क्या ये लोग दिल्ली को तबाह करना चाहते हैं? क्या ये लोग चाहते हैं कि लोग अपनी समस्याओं से जूझते रहें? इस बात से अरविंद जी को बेहद पीड़ा हुई है। अरविंद जी ने मुझे एक बात और कही, इस सो कॉल्ड शराब घोटाले की जांच में ed ने पिछले दो साल में ढाई सौ से ज्यादा रेड मार लिए। वो इस सो कॉल्ड शराब घोटाले का पैसा ढूंढ रहे हैं। अभी तक किसी भी रेड में एक पैसा नहीं मिला। मनीष जी के यहाँ रेड मारी, संजय सिंह जी के यहाँ रेड मारी, सत्येंद्र जैन जी के यहाँ रेड मारी, एक भी पैसा नहीं मिला। हमारे यहाँ रेड मारी, मात्र तिहत्तर हजार रुपए मिले। तो वो इस सो कॉल्ड शराब घोटाले का पैसा है कहाँ?
अरविंद जी ने कहा है कि इसका खुलासा वे 28 मार्च को कोर्ट के सामने करेंगे। सारे देश को सच सच बताएँगे कि इस सो कॉल्ड शराब घोटाले का पैसा है कहाँ। उसका सबूत भी देंगे।
तो आपने अरविंद Kejriwal की पत्नी सुनीता Kejriwal का वीडियो बयान सुना। उन्होंने कहा कि दो दिन पहले अरविंद Kejriwal ने दिल्ली में पानी और सीवर की समस्या को लेकर जल मंत्री आतिशी को पत्र भेजा था। केंद्र सरकार ने उनके खिलाफ मामला दर्ज कर दिया। क्या वे दिल्ली को बर्बाद करना चाहते हैं? क्या वे चाहते हैं कि लोग पीड़ित रहें? अरविंद Kejriwal इससे बहुत दुखी हैं। सुनीता Kejriwal का कहना है कि तथाकथित शराब घोटाले में ed ने 250 से अधिक छापे मारे हैं, लेकिन उन्हें अभी तक कुछ नहीं मिला है। अरविंद Kejriwal की पत्नी सुनीता Kejriwal का दावा है कि अरविंद Kejriwal ने उनसे कहा है कि वह 28 मार्च को अदालत में सब कुछ बताएँगे। वह बताएँगे कि शराब घोटाले का पैसा कहाँ है और वह सबूत भी देंगे। सुनीता Kejriwal ने बताया कि मैं कल उनसे जेल में मिलने गई थी। उन्हें डायबिटीज है और शुगर लेवल बिगड़ा हुआ है, लेकिन वह जमे हुए हैं अपने संकल्प के साथ। सुनीता Kejriwal ने कहा कि ed को हमारे घर से सिर्फ तिहत्तर हजार रूपए मिल सके हैं। बहरहाल क्या सच है क्या झूठ है यह तो कोर्ट में साबित हो जाएगा। लेकिन इन सब के बीच अरविंद Kejriwal के एक और नेता पर ed ने छापेमारी की है। अब ed ने आम आदमी पार्टी के नेता पूर्व विधानसभा प्रत्याशी दीपक सिंगला के घर रेड डाली है। सिंगला विश्वास नगर से आम आदमी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ चुके हैं। मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal की गिरफ्तारी के बाद सिंगला दूसरे आप नेता हैं जिनके घर पर छापेमारी हुई है। मटियाला से आम आदमी पार्टी के विधायक गुलाब सिंह यादव के घर पर भी 23 मार्च को छापेमारी की गई थी। बता दें, दीपक सिंगला एमसीडी के आम आदमी पार्टी के सह प्रभारी होने के साथ साथ महाराष्ट्र और गोवा में पार्टी के प्रभारी भी हैं। हालांकि अब तक यह स्पष्ट नहीं हो पाया कि सिंगला पर ed ने छापेमारी किस मामले में की है और इस छापेमारी में क्या-क्या मिला है, इसकी अब तक कोई जानकारी सामने नहीं आई है। बहरहाल अरविंद Kejriwal को कोर्ट से जमानत मिलती है या नहीं, यह तो थोड़ी देर में साफ हो जाएगा। लेकिन आपको क्या लगता है, आप अपनी राय कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करना, शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें।